Hello guys, welcome back to my channel. So today our topic is modal verbs, जो कि मॉडल वर्ब्स आज हमारा लास्ट टॉपिक है मॉडल वर्ब्स का। उसके अंदर आज हम नीड का पढ़ेंगे और टू एंड यूज टू, ये तीनों ही हमारे रहते हैं जिसको हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद हम नेक्स्ट टॉपिक डिस्कस करेंगे। ओके, तो आज ये हमारा लास्ट टॉपिक रहेगा मॉडल वर्ब के अंदर। तो आज हम पढ़ेंगे यूज ऑफ नीड। ठीक है, फर्स्ट ऑफ ऑल नीड। ऐसे नीड का हिंदी में मीनिंग होता है ज़रूरत, ठीक है, ज़रूरी मतलब। और the form need जो है that is used for all person, सभी पर्सन के साथ यूज होती है प्रेजेंट में और फ्यूचर में। ठीक है, प्रेजेंट में I we they you, I we they he she it you, सभी फर्स्ट पर्सन और सेकंड पर्सन, लेकिन फ्यूचर में यूज किया जाता है और प्रेजेंट में यूज किया जाता है। पास्ट में नीड को यूज नहीं किया जाता। पास्ट में हम वुड को यूज करते हैं, कुड को यूज करते हैं। ठीक है, उसके बाद हम it is mainly, ये मेनली कहाँ यूज होता है, आपके इंटेरोगेटिव और नेगेटिव सेंस को शो करने के लिए हम नीड को यूज करते हैं। ठीक है, आप नेगेटिव में और जब भी कोई चीज का एब्सेंस होगा, जैसे एब्सेंस ऑफ ऑब्लिगेशन होगा, ठीक है, ये कहाँ पे यूज होता है, एब्सेंस ऑफ ऑब्लिगेशन। जब भी हमें कोई चीज़ फॉलो नहीं करनी है, मतलब नहीं, ऐसा नहीं करना हो, तो नेगेटिव सेंटेंस में, इंटेरोगेटिव में और नेगेटिव में हम इसको यूज करते हैं। और एब्सेंस और नेगेटिव सेंटेंस में it expresses the absence of obligations. ठीक है, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे you need not to go there, तो वो कहता है you need not go there, तुम्हें क्या है, वहां जाने की जरूरत नहीं है। तो this sentence show the negative sense, negative sense show कर रहा है कि वहां जाने की जरूरत नहीं है, मतलब it is not necessary that you have to go there, ये नेसेसरी इंपॉर्टेंट नहीं है कि तुम वहां पे जाओ। ठीक है, तो हम नेगेटिव सेंस शो कर रहे हैं, एब्सेंस ऑफ ऑब्लिगेशन कर रहे हैं कि ये नेसेसरी नहीं है कि आप वहां पे जाइए, तो you need not go there. अब हम नेक्स्ट इसका डिस्कस करेंगे, नेक्स्ट वाला टॉपिक जो होगा, जैसे मैं बोलूंगी it is a holiday today, आज क्या है, हॉलीडे है, तो so you need not to go to school.
तो आज क्या है, हॉलीडे है, so you need not go to school. तो आज ज़रूरत नहीं है कि तुम कहाँ पे जाओ, स्कूल में जाओ, ठीक है। तो because today is holiday, तो it is also shows the negative sense show कर रहा है ये। और हम इसको क्या करते हैं, नेगेटिव और इंटेरोगेटिव फॉर्म में भी पास्ट में हम इसको यूज कर सकते हैं। जैसे did not हम बाहर लगाते हैं, वैसे नीड not का, नीड का यूज कर लेते हैं। इंटेरोगेटिव में जैसे हम need I go to school, क्या मुझे ज़रूरत है स्कूल जाने की, तो ये हम नीड यहाँ पे इंटेरोगेटिव शो करते हैं। तो आपने देख लिया कि नीड जो है that is used for the obligations, it expresses the absence of obligation, ठीक है। उसके बाद हम एब्सेंस ऑफ ऑब्लिगेशन के बाद इसको हम नेगेटिव सेंस और इंटेरोगेटिव सेंस में भी यूज करते हैं, प्रेजेंट और फ्यूचर टेंस में यूज करते हैं, ओके। तो उसके बाद हम कभी कभी इसका नीड not के साथ हैव का भी यूज कर लेते हैं, जो हमारा परफेक्ट टेंस में यूज होता है। जैसे पास्ट परफेक्ट में भी आपका हैड का, लेकिन प्रेजेंट परफेक्ट में क्या होता है, आपका have use होता है, ठीक है। तो एक मैं आपको have, need not और हैव की एग्जांपल दे देती हूँ। जैसे नीड not plus have, ठीक है। तो एक इसकी एग्जांपल हो जाएगी, जैसे you need not, जैसे मैं लिखूं you need not have carried a umbrella, carried an umbrella. You need not have carried an umbrella. तुम्हें जरूरत नहीं है कि तुम किसको कैरी करो, अम्ब्रेला को कैरी करो। क्यों? अब रीजन क्या है, because it was not raining, क्योंकि बारिश जो है वो नहीं हो रही है। तो आ गया ना। अब यहाँ भी आपका नेगेटिव सेंस शो कर रहा है कि you need not have carried an umbrella, तुम्हें अम्ब्रेला लेने की जरूरत नहीं है। तो बेसिकली जो नीड है ये हम नेगेटिव सेंस के लिए ही यूज किया जाता है, हम इसको पॉजिटिव में इंटेरोगेटिव में यूज करते हैं। Need I go to school, need I carried an umbrella, क्या मुझे जरूरत है अम्ब्रेला कैरी करने की। तो ये सब क्या है आपका, वैसे तो हम नीड का बहुत कम यूज करते हैं, ऐसे यूज नहीं करते, हम नेगेटिव में इसको यूज कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे मैंने आपको बता दिया नेगेटिव में कहाँ कहाँ यूज कर जाता है। तो this is the use of the need. तो next is the use of ought to. आज हम नेक्स्ट इसका डिस्कस करेंगे ought to, ठीक है।
आपका आता है ought to. Ought to जो है आपका है ये जस्ट लाइक आपका ये सभी पर्सन्स के साथ यूज होता है, प्रेजेंट में, पास्ट में और फ्यूचर में, ठीक है। प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर में हम ought to को यूज करते हैं। उसके बाद इसका नेगेटिव ought not होता है, वो तो आपको पता ही होगा क्योंकि नेगेटिव में not ही लगाना होता है, इंटेरोगेटिव में ought I हो जाता है। अब ये आपका ड्यूटी के लिए यूज किया जाता है, जैसे ought to आपका किसके लिए यूज किया जाता है, फर्स्ट ऑफ ऑल आपका ड्यूटी के लिए। जैसे you ought to obey your, you ought to, तुम्हें क्या करना चाहिए, अपने टीचर्स की क्या करनी है, ऑब्लिगेशन, मतलब ये ऑब्लिगेशन है, तुम्हें ओबे करना है, ये तुम्हारी ड्यूटी है। It is the responsibility of a student that he should obey his teacher, कि वो अपने टीचर को क्या करे, रिस्पेक्ट दे, अपने टीचर की जो बातें हैं उनको ओबे करे। तो ये क्या है आपका, it is necessary, ये नेसेसरी है, ये आपको एडवाइस नहीं दिया जा रहा है, ये आपके लिए क्या है, ये आपको कहा जा रहा है कि आपको ऐसा, ये आपकी ड्यूटी है जो आपको परफॉर्म करनी है, ठीक है। तो ये क्या है आपका, you ought to obey your teacher. जैसे you ought to respect your national flag, आपको अपने नेशनल फ्लैग की क्या करनी चाहिए, रिस्पेक्ट करनी चाहिए। तो ये सब क्या है, ये आपकी ड्यूटी है, इसलिए ये आपको कोई एडवाइस नहीं दे सकता। It is your duty of every citizen of India और every citizen of every country की उनको क्या होना चाहिए, अपनी जो नेशनल फ्लैग की उसकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए। तो यहाँ पे हम ought to का यूज करते हैं, शुड का नहीं करते। शुड का मीन्स करना चाहिए। If you want then you can do this, if you don't want then it is not necessary to do this. तो but respect is necessary for national flag because we are the citizens of our country. Okay, तो then possibility next duty हो गया। नेक्स्ट इसका सेकंड में हम यूज करेंगे पॉसिबिलिटी के लिए, ठीक है। अब पॉसिबिलिटी में क्या होता है, इसको हम एक्सप्रेस करते हैं ought to को पॉसिबिलिटी शो करने के लिए, ठीक है। जैसे मैं बोलूं he has worked hard, he ought to get good marks.
ठीक है। He ought to get good marks, he has worked hard, he has to get good marks. वो क्या कर चुका है, वर्क हार्ड कर चुका है। और अब ये क्या है, ये मतलब पॉसिबल है कि वो इतने मार्क्स गेट करेगा क्योंकि उसने इतना वर्क हार्ड किया है, वो अपना काम जो है, वो मेहनत जो है, हार्ड वर्क जो है that he has done and then it is ये पॉसिबल है and then it is possible that he has to get the good marks, कि वो क्या गेट करेगा, अच्छे मार्क्स गेट करेगा। क्यों? Because he has worked hard already, वो पहले से ही अच्छा पढ़ चुका है, जहाँ अच्छा मेहनत कर चुका है किसी काम में, इसलिए अब ये पॉसिबल है कि वो क्या करेगा, अच्छे मार्क्स गेट करेगा। तो हम यहाँ पॉसिबिलिटी के लिए भी ought to का यूज करते हैं। तो ought to किस किस के लिए यूज होता है, एक ड्यूटी के लिए और एक ऑब्लिगेशंस के लिए। थर्ड आपका हम यूज्ड टू पढ़ेंगे, ठीक है। यूज टू एक आपका ये रहता है, यूज टू को डिस्कस करेंगे। थर्ड आपका हो गया यूज टू, और यूज टू सेम फॉर्म में सभी पर्सन, मतलब सभी पर्सन के लिए आपका सेम ही यूज किया जाता है और नेगेटिव में आपका सेम रहता है, जैसे यूज्ड not, क्योंकि नॉट लगाएंगे तो नेगेटिव शो करता है और सभी के साथ ऐसे ही है, जैसे could not हो गया, can not हो गया, नीड not हो गया, ऑट not हो गया, ठीक है। इसी तरीके से हम इसको यूज करते हैं। बेसिकली जो यूज टू होता है that is use to express the habitual activity. वो आपका हैबिचुअल एक्टिविटी आपकी पास्ट की जो होती है उसको हम यूज करते हैं। वैसे तो यूज्ड आप ऐसे देखा जाओ तो हम सेकंड फॉर्म में इसको यूज करते हैं। तो यूज टू आपका किस चीज के लिए आपका यूज टू एक्सप्रेस क्या करता है, express habitual activity in the past. Past की हैबिचुअल एक्टिविटी शो करता है। Example, he used to go for a walk when he was young. वो क्या करता था, he used to go for a walk, वो वॉक पे जाता था when he was young, जब वो यंग था तो वो क्या जाता था, डेली ही वॉक पे जाता था। तो ये सब क्या है, ये आपके पास्ट की हैबिचुअल एक्टिविटी शो कर रही है that he was going, he was जैसे ही वो कहाँ पे जाता था, he was going to walk, वो अपने वॉक के करने के लिए जाता था, बट कब, when he was young. तो this shows the past habit of a person. ये पास्ट हैबिट आपकी शो कर रहा है पर्सन की कि वो तब जाता था जब वो कहाँ, जब वो यंग था। जैसे मैंने आपको कुड में भी पास्ट की एबिलिटी बताई थी कि when he, वो क्या कर सकता था, he could fly a kite, वो काइट उड़ा सकता था when he was young, जब वो यंग था। इस तरह से हम यूज टू का भी यूज कर सकते हैं हैबिचुअल एक्टिविटी आपकी पास्ट की शो करने के लिए। उसके बाद हम यूज टू यूज करते हैं ये शो करने के लिए that something is happened in the past. जैसे कुछ आपका पास्ट में हुआ होता है तो उसके लिए भी हम यूज्ड टू का यूज करते हैं। ठीक है, तो हम इसका किसका यूज करते हैं, इसी का यूज करते हैं। जैसे they use to live in Delhi, वो कहाँ रहते थे, दिल्ली में रहते थे इन 2001 में। 2001 में वो कहाँ रहते थे, दिल्ली में रहते थे। तो मतलब ये something that is happened in the past, मैं उसकी बात कर रही हूँ जो पास्ट में कहीं हुआ है। आप कुछ भी लिख सकते हैं कि जैसे कि वो they use to live in, कहीं भी आप कोई भी प्लेस लिख सकते हैं, और भी कोई अपनी पास्ट की है शो कर सकते हैं जो पास्ट में हुआ था। तो ये सब क्या है आपका यूज टू का यूज है जो हम करते हैं। वैसे भी यूज्ड आप देखा जाएगा तो ऐसे हम यूज करते हैं या यूजेस करते हैं थर्ड पर्सन के साथ, लेकिन पास्ट के लिए हम यूज्ड ही यूज करते हैं। तो गाइज, तो टुडे और मॉडल वर्ब जो टॉपिक है that is finished, वो खत्म हो चुका है। तो अब हम नए टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में आएंगे। I hope कि आपको सब मॉडल वर्ब्स आप अंडरस्टैंड कर पाए होंगे कि किस तरीके से होता है। तो गाइज आप इसकी प्रैक्टिस कीजिए और फिर से वीडियो देखिए ताकि you can आप अपने हर टॉपिक को, अपने हर डाउट को कवर कर सके। If you have any problem तो you can comment in the comment box. Okay, तो this is the use of need not, need to, use to and ought to. तो so guys, thank you for watching my video.
Okay friends, thanks for watching my video. If you like my video, then please like, share and subscribe my channel.